Hello Friends, मैं बिर्जेश कुमार, motivational speaker and business trainer आज मैं आप सभी के सामने अपना एक छोटा से experience अपने जा रहा हूँ मुझसे बहुत लोगों ने कहा कि सर मेरी life में बहुत दुख है, परशानी है अब सर देखिए, concept क्या है life का यहाँ सुख भी है, दुख भी है और दोनों की बरावर जरुवत पड़ती है इंसाम को अगर हमें निरंतर सुख मिलेगा, तो वो भी हमें दुख के बरावर लगेगा अब जैसे कि इसको हम guess कर लेते हैं like सुख का मतलब दिन और दुख का मतलब रात अब रात के बाद सर सुबह होती है, कहा गया है रात के बाद सुखे होती है, लेकिन सुखे के बाद रात दितो होती है तो इसमें आप ये बाद हमेशे याद रखिएगा जब तूटने लगे होसला, तो ये याद रखना बिना मेहनत के हासिल तक तो साज नहीं होते धूंड लेते हैं अंधेरे में वो मंदिल अपनी क्योंकि जुगनु कजी रोशनी के महताज नहीं होते बस मैं अपनी यही बात रखना चाह रहा हूँ कि जो भी परिशानी हो उसका डट के सामना करिए आप प्राब्लम्स आपती है हमें मजबूत बनाने के लिए वीक बनाने के लिए नहीं तो हर प्राब्लम्स का आप लोग सामना करिए और कुछ अगर अंसेक्सेस्पुल हो रहे हैं तो क्यों हो रहे हैं उस पर आप नज़र रखिए कि अगर गल्तियां हो रही हैं तो क्यों हो रही हैं जब भी कोई गल्ती हो उसका ब्लेम दूसरे पर ना करें आप खुद पर करें, खुद को देखें कहा गया है और सफलता एक चुनोती ये स्विकार खरो आप से भूल क्या रह गई देखो और सुधार करो जब तक ना हो सफल तुम, नेन चैन की ठ्यागो तुम संघर्षों का मैदान छोड मत भागो तुम कुछ किये वगैर जय जय कार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती Thank you and all the best for your bright future